नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपको पता है कि भारत में अभी तक जितने भी फांसी हुई है, लगभग लास्ट एक दो जो भी हुआ है वो सब कुछ पवन जल्लाद देता है। और पवन जल्लाद का परिवार की हालत क्या है वो भी आप लोगों को पता है। अगर नहीं पता है तो जा कर के आप वीडियो देख सकते हो। पवन जल्लाद के ऊपर भी मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं। इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि पवन जल्लाद की जो पत्नी है वो कह रही है कि शबनम को फांसी नहीं देना चाहिए। ऐसा क्यों कह रही है? क्योंकि आपको पता है कि पवन जल्लाद जो है वो एक ऐसा जल्लाद है जो कि फांसी के टाइम पे ना ही कुछ पूछता है, ना ही कुछ देखता है, ना ही कुछ समझता है। उसे जो हुक्म दिया जाता है वो ऐसा ही करता है। तो लेकिन इस पवन जल्लाद की पत्नी ने ऐसा क्यों कहा कि शबनम को फांसी नहीं देना चाहिए, इसके पीछे क्या राज है, ये भी मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले आप अगर चैनल पर नए हो तो SUBSCRIBE करना मत भूलना, नोटिफिकेशन की घंटी जरूर बजा देना ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और आपने अभी तक अगर shabnam case से रिलेटेड कुछ भी मिस किया है तो जा करके आप shabnam case का प्लेलिस्ट है वहाँ पर जा करके आप देख सकते हो, बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे, डेली अपडेटेड वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि शबनम पवन जल्लाद की पत्नी ने ऐसा क्यों कहा। सब पवन जल्लाद की पत्नी ने ऐसा इसलिए कहा कि पवन जल्लाद की पत्नी को लगता है कि पवन जल्लाद जो काम कर रहा है उसका सही दाम नहीं मिल रहा है। जी हाँ, उसके पैसे नहीं मिल रहे हैं। क्योंकि अभी मैं जो अभी जो लेटेस्ट न्यूज़ है, जो पता चला है कि पवन जल्लाद की सैलरी साढ़े सात हज़ार है, वो भी मेरठ जेल उसको हर एक महीने साढ़े सात हज़ार रुपये देती है। अब आप बताइए, साढ़े सात हज़ार रुपये में किसी का परिवार कैसे चल सकता है, कैसे कोई अपना पालन पोषण कर सकता है अपने परिवार का, जबकि पवन जल्लाद के सात बच्चे हैं, पांच बेटियां हैं, दो लड़के हैं। और ये भी कहा गया है इसमें कि पवन जल्लाद के लड़के को सरकारी गवर्नमेंट नौकरी भी नहीं दिया जा रहा है। वो बार-बार पवन जल्लाद लिख रहा है योगी सरकार को कि उसके वेतन में वृद्धि की जाए, कम से कम बीस हज़ार किया जाए, और कह सकते हैं उनके बच्चे जो हैं उसको सरकारी नौकरी दिया जाए। क्योंकि अब एक कह सकते हैं कि सिर्फ पवन जल्लाद से वही साढ़े सात हज़ार रुपये का महीना से घर चलाना नामुमकिन है। इसलिए उसकी पत्नी ने ये बयान दिया है, कहा है कि आप ये सब काम छोड़ दो, आपको किसी को किसी भी चीज़ से मतलब कह सकते हैं कि सरकारी रूप से हेल्प नहीं करनी चाहिए किसी को भी, क्योंकि आपकी बात कोई सुन नहीं रहा है कि आपने कितनी बार पत्र लिखा, कितना कुछ कहा, कितना कुछ किया है, लेकिन कोई आपकी बात को नहीं मान रहा है। इसलिए उसकी पत्नी ने कहा कि आप किसी को फांसी मत दो, चाहे वो शबनम हो, चाहे कोई भी हो, चाहे, चाहे वो हाथरस के आरोपी हैं, चाहे उन लोग को भी फांसी होने वाले हैं, तो आप किसी को भी फांसी मत दो। तो यही एक बयान है जो कि कहा गया है कि पवन जल्लाद की पत्नी की तरफ से आया है कि वेतन वृद्धि होनी चाहिए, यानी सैलरी बढ़नी चाहिए, नहीं तो परिवार कैसे चलेगा। अब कितने दिनों से चलता आ रहा है ये, उसको सैलरी नहीं बढ़ाया गया। साढ़े सात हज़ार रुपया खुद पवन जल्लाद ने इंटरव्यू में बताया, साढ़े सात हज़ार रुपया मिलता है। और साथ ही अगर किसी को फांसी होती तो उसके लिए पच्चीस हज़ार दिया जाता है। अगर यूपी में फांसी होती है, मेरठ में होती है, तो उसके कोई पैसा नहीं दिया जाता है, क्योंकि वो उसका एक कह सकते हैं कि वो मेरठ के अंदर ही काम करता है, वो तो एक कह सकते हैं कि जेल का एक अधिकारी है, इसलिए उसको फांसी नहीं जा, दिया जाता, इसलिए उसको पैसे नहीं दिया जाता। अगर कहीं अलग शहर में होता है तब उसकी फांसी के पैसे दिए जाते हैं। तो दोस्तों बस फिलहाल इतना ही, इतना ही बड़ा था कि पवन जल्लाद की पत्नी ने क्यों कहा है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो LIKE जरूर कर देना, LIKE करके जाना। साथ ही आपको अगर अच्छा लगता है, आपको पसंद आ रहा है और आपको लगता है कि और लोग भी इसको पसंद करेंगे तो SHARE करना मत भूलना, SHARE ज़्यादा से ज़्यादा करना। और आपका कोई भी राय हो, कोई भी सुझाव हो तो हमें कमेंट के द्वारा कमेंट जरूर करना, क्योंकि आपका कमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपका हर एक लोगों का कमेंट मैं पढ़ता हूँ। आपको पता चलता होगा अगर मैं LIKE करता हूँ या हार्ट देता हूँ, ये सब से अगर नहीं भी देता हूँ तो भी मैं पढ़ता हूँ, कमेंट सभी का पढ़ता हूँ। तो दोस्तों तब तक के लिए फ़िलहाल इतना ही, बने रहिए हमारे चैनल पे और आपको फिर से आपको कल एक नई वीडियो मिल जाएगी। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।